JSSC note diary channel के सभी दोस्तों को जोहार। दोस्तों, आज का थंबनेल देखकर आप लोग जान ही गए होंगे कि आज हम इस सेट के माध्यम से जो झारखंड के प्रमुख खनिज संसाधन है उनके बारे में जानने वाले हैं, क्योंकि झारखंड के जो खनिज पदार्थ हैं उनसे भी जेएसएससी के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए आज का वीडियो महत्वपूर्ण होने वाला है दोस्तों। इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत मत कीजिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी जाकर आपको जो झारखंड के खनिज संसाधन है उनकी संपूर्ण जानकारी मिल सकेगी। तो चलिए दोस्तों, आज का जो सेट है वो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज का सेट शुरू करने से पहले थोड़ी सी जानकारी जो झारखंड में पाए जाने वाले खनिज हैं उनके बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों, झारखंड खनिज संसाधन की दृष्टि से भारत का अग्रणी राज्य है दोस्तों। यहाँ के आर्कियन, धारवाड़ और गोंडवाना कालीन चट्टानों में धात्विक, अधात्विक एवं उच्च ऊर्जा खनिज का भंडार है दोस्तों। इस कारण ही झारखंड को भारत का रूढ़ प्रदेश कहा जाता है दोस्तों। देश का कुल 40% खनिज उत्पादन अकेले झारखंड में होता है दोस्तों, और कई खनिज पदार्थ के उत्पादन में तो झारखंड देश में प्रथम स्थान पर भी है दोस्तों, मतलब प्रथम स्थान पर अपना स्थान रखता है उत्पादन या भंडारण की दृष्टि से। तो चलिए दोस्तों, आज का जो सेट है 39 वो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये रहा आपके पास आपका आज का पहला क्वेश्चन। झारखंड के झारखंड में सिंहभूम जिला में लोहा अयस्क का पट्टी पाया जाता है, जिसका विस्तार कहाँ तक है? दोस्तों, ये ये क्वेश्चन बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इससे जेएसएससी के एग्जामों में अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए क्वेश्चन का आंसर और इसका डिटेल आप लोग थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो दोस्तों, इसका जो आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए है Mayurbhanj, option B Keonjhar, option C Noamundi या ऑप्शन डी इनमें से सभी। तो दोस्तों, इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जो झारखंड में सिंहभूम जिला में लोह अयस्क का पट्टी पाया जाता है वो नोवामुंडी से लेकर क्योंझोर और मयूरभंज तक पाया जाता है। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में थोड़ी डिटेल से जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। सिंहभूम जिला लोह अयस्क अयस्क की उत्पादन उत, उत्पादन प्राप्ति का प्रमुख केंद्र है दोस्तों, जिसका विस्तार नोवामुंडी जो कि झारखंड में पड़ता है से लेकर उड़ीसा के मयूरभंज एवं क्योंझोर तक है। यह विश्व का सर्वाधिक लोहा भंडारण वाला क्षेत्र भी है दोस्तों, आप लोग इस बात का भी ध्यान रखिएगा। तथा झारखंड में सर्वाधिक लोहा लोहा अयस्क का अयस्क का उत्पादन करने वाला जिला पश्चिमी सिंहभूम है। यहीं स्थित नोवा नोवामुंडी जो नोआमुंडी जो खान है वो एशिया में सबसे बड़ी लोहे की खान है दोस्तों। ये क्वेश्चन भी कई बार जेएसएससी के एग्जामों में पूछा जा चुका है। और लौह अयस्क भंडारण की दृष्टि से यह भारत का सबसे बड़ा क्षेत्र भी है दोस्तों। यहाँ लगभग 200 मिलियन टन लोहा अयस्क के भंडार हैं। यह यह मुख्य रूप से हेमाटाइट वर्ग का लोहा लोहे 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 उत्पादन लोहे से उत्पादन किया जाता है, जिसमें 60% से 68% तक लोहे का अंश होता है दोस्तों, जिसके कारण लगभग 99% लोहा का उत्पादन हेमाटाइट से ही प्राप्त होता है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं आज का next question, question number two. Jharkhand में पाए जाने वाला मैंगनीज खनिज किस प्रकार के चट्टानों में पाया जाता है? ऑप्शन ए आर्कियन चट्टाने, ऑप्शन बी धारवाड़ चट्टाने, option B option C Gondwana चट्टाने और या ऑप्शन डी कायांतरित चट्टाने। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। जो झारखंड में मैंगनीज खनिज पदार्थ पाया जाता है वो धारवाड़ धारवाड़ प्रकार की चट्टानों से पाया जाता है दोस्तों। तो थोड़ी सी जानकारी इसकी भी लेते हैं। यह लोहा समूह का ही खनिज है जो इस्पात निर्माण, सीसा गलाने, युद्ध सामग्री बनाने तथा विद्युत और रासायनिक उद्योगों में प्रयुक्त होता है दोस्तों। इसे आध्यात्मिक उपयोग में भी लिया जाता है और इसमें पोटेशियम परमैंगनेट, ऑक्सीजन, क्लोरीन एवं ब्लीचिंग पाउडर बनाए जाते हैं। झारखंड में मैंगनीज के भंडार काफ़ी कम है दोस्तों। प्रमाणित भंडार लगभग 2.29 मिलियन मीट्रिक टन मात्र है दोस्तों, जो मुख्य रूप से नावामुंडी, कालेंद्रा, पहाड़पुर क्षेत्रों में प्रमुख रूप से पाया जाता है और यहीं पे इसकी खानें भी स्थित है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आज का क्वेश्चन नंबर थ्री। तांबा धातु के उत्पादन में झारखंड भारत में कितने स्थान पर है? Option A one, option B two, option C three या ऑप्शन डी फोर। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तांबा धातु के उत्पादन में जो झारखंड है वो भारत में दूसरे स्थान पर अपना स्थान रखता है दोस्तों। और यह धातु उपयोग की दृष्टि से कई प्रकार के कामों में उपयोग की जाती है दोस्तों। और देश के कुल उत्पादन का लगभग 26% सुरक्षित भंडार झारखंड राज्य में पाया जाता है दोस्तों, जो कि मुख्य रूप से सिंहभूम जिले में जो तांबा पेटी है जो 130 किलोमीटर लंबी और 17 किलोमीटर चौड़ी है दोस्तों, जो चक्र चक्रधरपुर से मुसाबनी होती हुई सुंगरी तक जाती है।
इसका खनन कार्य जो स्टार्ट हुआ था दोस्तों वो 1924 में ही हो गया था और उस समय की जो कंपनी थी वो इंडियन कॉपर कॉम्प्लेक्स कंपनी द्वारा इसका उत्पादन स्टार्ट किया गया था दोस्तों। आप लोग इस बात का भी ध्यान रखिएगा। और इसके अलावा तांबा हजारीबाग, पलामू और संथाल परगना क्षेत्र में भी पाया जाता है, लेकिन आंशिक रूप में पाया जाता है। चलिए दोस्तों देखते हैं आज का next question, question number four. Jharkhand में सीसा खनिज पदार्थ का उत्पादन करने वाला प्रमुख जिला कौन सा है? आपको ये बताना है। Option A Hazaribagh, option B Palamu, option C Godda, option C पश्चिमी सिंहभूम। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। झारखंड में जो सीसा खनिज का प्रमुख उत्पादन वाला जिला है वो हजारीबाग जिला है दोस्तों। तो यह खनिज प्रायः चांदी और जस्ते के साथ गैलेना नामक खनिज पदार्थ से प्राप्त किया जाता है दोस्तों। आप लोग ये बात का भी ध्यान रखिएगा, क्योंकि कभी-कभी इससे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि किस खनिज पदार्थ से लोहे का निष्कर्षण किया, लोहे का नहीं दोस्तों सीसे का निष्कर्षण किया जाता है। तो यह चट्टान यह चट्टानों की नसों के रूप में होता है दोस्तों। और विद्युत कुचालक होने के कारण इसका प्रयोग रेल इंजन, मोटर कार, कारतूस, बैटरी, हवाई जहाज, टाइपराइटर और बिजली के तार बनाने में उपयोग किया जाता है दोस्तों। चलिए दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। झारखंड में प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला बॉक्स बॉक्साइट भंडारण की दृष्टि से भारत में कितने स्थान पर है? Option one, option option A one, option B two, option C three या ऑप्शन डी फोर। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जो झारखंड में झारखंड में प्रचुर मात्रा में जो पाए जाने वाला बॉक्साइट का भंडारण की दृष्टि में भारत में जो झारखंड का स्थान है दोस्तों वो चौथा स्थान है। और एल्यूमिनियम की प्राप्ति के लिए यह खनिज झारखंड में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। इसके उत्पादन में राज्य का जो राज्य का भारत में दूसरा स्थान है दोस्तों। और भंडारण की दृष्टि से आपको बता ही दिए कि ये चौथे स्थान पर है, लेकिन उत्पादन की दृष्टि से पूछा जाए दोस्तों तो ये भारत में दूसरा स्थान रखता है दोस्तों। और बॉक्साइट का भंडारण लोहरदगा, रांची के रांची के पठार और गुमला और लातेहार क्षेत्र में भी है दोस्तों।
तथा मुर्री में इसे साफ किया जाता है। और झारखंड की सक्रिय खानों में से जो खाने स्थित है वो अठारह अठारह खाने गुमला में है और जो नौ खाने हैं वो लोहरदगा ज़िले में स्थित हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। झारखंड में सोने का प्रतिवर्ष 350 किलोग्राम उत्पादन किस स्थान से किया जाता है? आपको उस स्थान का नाम बताना है। Option A Pithoria, option B Swarnarekha नदी, ऑप्शन सी हीराकुंड नदी, ऑप्शन डी घाटशिला। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जो सोने की प्राप्ति होती है झारखंड से 350 किलोग्राम प्रति वर्ष, वो घाटशिला नामक स्थान से ही होता है दोस्तों। तो चलिए इसके बारे में थोड़ी डिटेल से जानकारी लेते हैं। यह पीली धातु मुख्यतः दो अवस्थाओं में पाई जाती है। यह चट्टानों में भी, चट्टानों से भी निकलती है और नदियों की बालू मिट्टियों में भी मिलती है। स्वर्णरेखा नदी की बालू में भी यह अल्प मात्रा में पाया जाता है दोस्तों, और रांची के पिठोरिया में भी यह स्थानीय लोगों द्वारा भी प्राप्त किया जाता है, लेकिन यहाँ भी आंशिक रूप में ही यह काम होता है। रांची के अलावा गढ़वा में भी सोने के भंडार हैं। सोने के संकेत दामोदर घाटी क्षेत्र में भी आ, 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 मिलने की संभावना व्यक्त की गई है दोस्तों, लेकिन यहाँ अल्प मात्रा में ही ये उपलब्ध है। लेकिन जो जो झारखंड का घाटशिला है जो वो अभी मुख्य रूप से सोने का उत्पादन करता है, जो कि 350 किलोग्राम प्रतिवर्ष उत्पादन करता है और हिंदुस्तान कॉपर कॉरपोरेशन द्वारा इसका उत्पादन किया जाता है। चलिए दोस्तों देखते हैं आज का next question, question number seven. अभी हाल ही में झारखंड के किस ज़िले में क्रोमाइट खनिज मिलने का अनुमान है? Option A Dhanbad, option B Hazaribagh, option C Chaibasa या ऑप्शन डी धनबाद और हजारीबाग। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि जो झारखंड में अभी हाल ही में खनिज क्रोमाइट खनिज मिलने का अनुमान है वो धनबाद और हजारीबाग दोनों ज़िले में मिलने का अनुमान है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। यह खनिज मैंगनीज की ही भांति होता है दोस्तों, और राज्य में इसकी प्राप्ति मुख्यतः सिंहभूम में, सिंहभूम के चाईबासा, जोजाहातू और सरायकेला में है। झारखंड में देश के कुल भंडारण का 3.9 प्रतिशत ही मात्र यहाँ यह क्रोमाइट खनिज पाया जाता है दोस्तों। इसके उत्पादन में राज्य का देश में दूसरा स्थान है।
चलिए दोस्तों देखते हैं आज का next question, question number eight. Jharkhand में टंगस्टन का उत्पादन किस ज़िले में, किस ज़िले से होता है? दोस्तों ये भी एग्ज़ाम जेएसएससी का, जेएसएससी के किसी न किसी एग्ज़ाम में पूछा जा चुका है। Option A Singhbhum, option B Hazaribagh, option C Koderma या ऑप्शन डी सिंहभूम और हजारीबाग। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो भी इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि जो टंगस्टन का उत्पादन है वो सिंहभूम और हजारीबाग दोनों जिला में होता है मुख्य रूप से। तो दोस्तों यह उच्च तापीय क्षमता वाला खनिज है जो सिंहभूम के काला काली माटा क्षेत्र और हजारीबाग में पाया जाता है। भारत में उत्पादित कुल टंगस्टन का 14% हजारीबाग में ही पाया जाता है। चलिए दोस्तों देखते हैं आज का next question, question number nine. धा, टीन धातु किस प्रकार के चट्टानों में पाई जाती है? ऑप्शन ए अग्नेय चट्टान, ऑप्शन बी गोंडवाना चट्टान या ऑप्शन सी धारवाड़ चट्टान या ऑप्शन डी आर्कियन चट्टान। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जो टीन धातु प्राप्त की जाती है दोस्तों वो अग्नेय प्रकार के चट्टानों से प्राप्त की जाती है। तो चलिए इसके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी लेते हैं। टीन कैसे कैसीडेराइट नामक कच्ची धातु से प्राप्त होती है दोस्तों। यह अग्नेय चट्टानों में पाई जाने वाली कच्ची धातु है। यह रांची, हजारीबाग, सिंहभूम आदि क्षेत्रों में मुख्य रूप से पाई जाती है और कच्ची धातु का शुद्धिकरण करके टीन प्राप्त होता है दोस्तों। टीन प्रयोग की दृष्टि से बहुत ही उपयोगी है, कई चीज़ों के निर्माण में इसका उपयोग किया जाता है दोस्तों। चलिए दोस्तों देखते हैं next question, question number ten. Jharkhand में देश के कुल अभ्रक उत्पादन का कितना प्रतिशत यहाँ पाया जाता है? दोस्तों इससे जो अभ्रक है उससे भी झारखंड के कई एग्जामों में क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है। झारखंड का कोई भी एग्ज़ाम हो जेएसएससी का, लगभग लगभग सभी एग्जामों में इससे क्वेश्चन पूछा ही जाता है, आप ये फिक्स मान के चलिए। तो इसका ऑप्शन ए है 58%, ऑप्शन बी 50% या ऑप्शन सी 60% या ऑप्शन डी 70%। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जो झारखंड में देश के कुल अभ्रक उत्पादन का जो प्रतिशत है वो 58% झारखंड में पाया जाता है दोस्तों। और यह धात्विक खनिज झारखंड में प्रचुर मात्रा में पाई जाती है दोस्तों। और इसके उत्पादन में राज्य का भारत में प्रथम स्थान भी है दोस्तों। आप लोग इस बात को भी ध्यान रखिएगा। इसकी पट्टी झारखंड में 160 किलोमीटर लंबी और 30 किलोमीटर चौड़ी है दोस्तों, जिसके जिसमें लगभग 3.6 लाख टन अयस्क का भंडार सुरक्षित है, ऐसा माना जाता है। इसके खनन का प्रमुख केंद्र कोडरमा है दोस्तों, जिसे अबरक की राजधानी अबरक की राजधानी भी कहा जाता है दोस्तों। और यह गिरिडीह, डोम डोमचाच, नावाडीह तथा हजारीबाग ज़िले के कुछ खानों पर भी मिलता है। और इसका अधिक जो उपयोग होता है दोस्तों वो बिजली के कारखानों में होता है। आप लोग इस बात का भी ध्यान रखिएगा। चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, आज का क्वेश्चन नंबर 11। झारखंड में पाए जाने वाला ग्रेफाइट खनिज किस प्रकार के चट्टानों में मिलता है, आपको वो बताना है। ऑप्शन ए निश चट्टान, ऑप्शन बी अग्नेय चट्टान, ऑप्शन सी कायांतरित चट्टान या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। झारखंड में पाए जाने वाला जो क्रोमाइट खनिज है वो निश प्रकार के चट्टानों में मिलता है दोस्तों। और यह रासायनिक रूप से एक कार्बन ही है दोस्तों। और इसमें सिलिका एवं सिलिकेट की अशुद्धियाँ अशुद्धियाँ भी पाई जाती है दोस्तों। झारखंड राज्य के पलामू क्षेत्र इसके सर्वाधिक भंडारण मिलते हैं और यहीं से सबसे अधिक उत्पादन भी होता है दोस्तों ग्रेफाइट का। और इसके अलावा लातेहार, गढ़वा एवं रांची में भी पाया जाता है, जो कि आंशिक रूप से है, मुख्य रूप से नहीं, जो देश के कुल भंडारण का 57.47% है। इसे काला सीसा के नाम से भी जाना जाता है। इसका उपयोग पेंसिल बनाने तथा परमाणु रिएक्टरों में मॉडरेटर के रूप में मुख्य रूप से प्रयोग होता है। कभी-कभी ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। चलिए दोस्तों देखते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12। भा झारखंड एस्बेस्टस के उत्पादन में भारत में कितना स्थान रखता है? Option A one, option B two, option C three या ऑप्शन डी फोर। तो दोस्तों जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A. Jharkhand asbestos के उत्पादन में भारत में प्रथम स्थान रखता है दोस्तों। तो चलिए इसके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी लेते हैं। यह उच्च अग्निरोधक खनिज झारखंड में धारवाड़ क्रम के चट्टानों में पाया जाता है दोस्तों मुख्य रूप से। और इसमें मैग्नीशियम, सिलिका और पानी का मिश्रण होता है। यह रेशों के रूप में कई किस्मों में मिलता है दोस्तों। राज्य में इसका भंडार 403.5 मिलियन टन है दोस्तों। और यह रुई की भांति काटा और बांटा जाने वाला खनिज है दोस्तों। और यह सिंहभूम के जोजाहाट जोजाहाट और रांची जिला में पाया जाता है।
दोस्तों, और सरायकेला इसका मुख्य उत्पादक क्षेत्र है, है दोस्तों। चलिए दोस्तों देखते हैं आज का next question, question number thirteen. Kyanite खनिज का उपयोग किस अन्य खनिज को बनाने में प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए तांबा, ऑप्शन बी पीतल, ऑप्शन सी टंगस्टन या ऑप्शन डी लोहा। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जो कायनाइट खनिज का उपयोग अन्य खनिज को बनाने में होता है उसमें से मुख्य रूप लोहा प्रयोग, लोहा लोहा खनिज को बनाने में प्रयोग होता है कायनाइट का। तो यह भी उच्च ताप की क्षमता वाला खनिज है दोस्तों, जो सिंहभूम जिले में सरायकेला से लेकर सिवाई की पहाड़ियाँ तक 113 किलोमीटर लंबे और 16 किलोमीटर चौड़े क्षेत्र में पाया जाता है। इसके उत्पादन में राज्य का भारत में प्रथम स्थान है दोस्तों। आप लोग इस बात को ध्यान में रखिएगा क्योंकि यही क्वेश्चन जेएसएससी के एग्जामों में कई बार पूछा जा चुका है। और इसका भंडारण 113 लाख टन है दोस्तों, जो देश के भंडारण का लगभग 8.33% है दोस्तों। और इसकी खानें मुख्य रूप से धागीडीह, कनियामाल और मोहनपुरा में है दोस्तों। तो दोस्तों ये था आज का जो झारखंड के प्रमुख जो खनिज हैं उनका उत्पादन कहाँ से होता है और इनका झार मतलब भारत में कितने स्थान पर उत्पादन है है कितना रैंक रखता है, इस चीज़ की जानकारी मैंने आप लोगों को देने की कोशिश की। तो दोस्तों आप लोग को पता ही है कि झारखंड खनिज संसाधनों के रूप में पूरी तरह से संपन्न है। यहाँ कई प्रकार के खनिज पदार्थ पाए जाते हैं, इसलिए आज का ही वीडियो सेट में सभी खनिज संसाधनों को बता पाना मुश्किल था दोस्तों, इसलिए इसका एक next part part next part two भी आएगा दोस्तों, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, इसलिए आप लोग उस पार्ट को भी ज़रूर देखिएगा। और आज का वीडियो देखकर आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा और क्वेश्चन का कंटेंट कैसा लगा ये भी बताइएगा। और आज का वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों को बहुत-बहुत धन्यवाद।